आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों एक बहुत ही खूबसूरत नज़ारा, सनसेट से अच्छा कुछ भी नहीं लगता। और उसके सामने आप देखेंगे चिड़ियाओं को उड़ते हुए। चिड़िया जो हैं बहुत प्यारी होती हैं, हम सभी को पता है, बड़ा ही अच्छा लगता है बर्ड वॉचिंग करना। लेकिन दोस्तों याद करिए पिछली बार कब आपने गौरैया को देखी थी? जो हाउस स्पैरोज होती है वो लगभग लगभग खत्म हो चुकी है, और यही क्लाइमेट चेंज की वजह से। जब हम छोटे थे, जैसे ही हमारी नींद खुलती थी, हम देखते थे ढेर सारी चिड़िया आती है अपनी आवाज से। कुछ कुछ चिड़िया तो जानबूझ के घर में आती थी और अपनी आवाज से जगाती थी, और आज हमको ये कुछ भी देखने को नहीं मिलता। कंडीशन बड़ी खराब है। बहरहाल हम आज बात करने वाले हैं Keoladeo National Park की, जो कि एक बर्ड वॉचिंग एरिया है। ऑर्निथोलॉजिस्ट यानी कि जो बर्ड्स की स्टडी करते हैं उनके लिए तो भैया ये स्वर्ग है, क्योंकि यहाँ पे तीन सौ छिहत्तर, three seventy six species of birds मिलती हैं और दूर दूर से बर्ड आती हैं, घूमने आती हैं चिड़िया यहाँ पे। साइबेरियन क्रेन जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, फरवरी में यहाँ पे माइग्रेट करता है भैया, बहुत ही खूबसूरत नजारा है। तो UNESCO World Heritage Sites of India, Keoladeo National Park, lecture 25। इससे पहले 24 लेक्चर्स हो चुके हैं, टोटल 38 साइट्स हैं, सिर्फ 13 लेक्चर्स बचे हुए हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सिद्ध अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से, मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, दोनों ही जगह पर लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। साथ ही साथ मेरी बायोग्राफीज को आप पढ़ सकते हैं दोस्तों। आप बायोग्राफी आईक्यू पे जरूर जाइए, अगर आपको स्लाइड्स पढ़ने का टाइम नहीं मिल रहा है तो आप वहां पे विजिट करिए, वहां पे आपको पीडीएफ्स भी मिल जाएंगी। तो बायोग्राफी I Q dot com पे जाइए, वहां पे पीडीएफ्स ले लीजिए। साथ ही साथ वहां पे नीचे वीडियो का लिंक भी होता है, क्लिक करिएगा, सीधा वीडियो चालू, तो वो भी काफी ज्यादा आपको हेल्प करने वाला है। StudyIQ के पेन ड्राइव और टैबलेट कोर्सेज हर एग्जाम्स के लिए आते हैं, आप इन नंबर्स पर कॉल करिए, वेबसाइट विजिट करिए। तो दोस्तों ये कल्चरल साइट्स हम इन सबका रिव्यू कर चुके हैं। Agra fort, Ajanta caves, archaeological site of Nalanda Mahavihara, Buddhist monuments, इन सब का चर्चेस, कॉन्वेंट्स, एलोरा केव्स, साथ ही साथ हुमायूं टूम्ब का भी रिव्यू हो चुका है। इतनी कल्चरल साइट्स बची हुई हैं, बहुत ही जल्द इसका रिव्यू हो जाएगा। इनफैक्ट सितंबर में UNESCO World Heritage Site series जो है वो खत्म हो जाएगी। नेचुरल साइट्स की बात करें दोस्तों तो Keoladeo आखिरी है, इसके बाद नेचुरल साइट्स पूरी कंप्लीट हो जाएगी। हम great Himalayan national park, Kaziranga, Manas, Nanda Devi, Sundarban, Western Ghats और Keoladeo इस लेक्चर में। साथ ही साथ मिक्स की बात करें तो कंचनजंगा भी रिव्यू हो चुकी है, सब पे लेक्चर अवेलेबल है, आप जरूर देखिएगा। तो अगर Keoladeo National Park की बात करें तो इसको भरतपुर बर्ड सेंचुरी पहले बोला जाता था, बर्ड सेंचुरी बोला जाता था, मैंने बताया ना।
यहाँ पे चिड़ियों की प्रजातियां आपको देखने को मिलेंगी, सारी चिड़िया यहीं आती हैं। बहुत ही खूबसूरत नजारा है दोस्तों। वैसे ये एक वेटलैंड है, ठीक है ना, ये पूरा इलाका दलदलीय है, इसीलिए रामसार कन्वेंशन में भी आता है और UNESCO World Heritage Site इसको 1985 में घोषित किया था भैया, भारत की धरोहर। अब उन्नीस सौ बयासी, 1982 अगर हम बात करते हैं, आप देख सकते हैं ज्यादातर पार्क जो है बड़े बड़े 1985, 1985, 1985, ये UNESCO World Heritage Site. लेकिन नेशनल पार्क भारत में 104 नेशनल पार्क्स हैं, तो अगर हम नेशनल पार्क की बात करते हैं तो 1982, 1982 एक ऐसा साल था जिसमें बहुत सारे जंगलों को नेशनल पार्क्स घोषित किया गया। क्यों? अरे शिकार बहुत होते थे ना, कोई लगाम नहीं थी, कोई भी आता था शेरों को मार चला जाए, यहाँ पे चिड़ियाओं को मार दे, वल्चर्स तो खैर खत्म ही हो गई, तो बहुत दिक्कत होती थी, किसी को भी उठा के शिकार कर लेते थे। तो भैया 1982 में बहुत सारे जंगलों को फिर सरकार ने अपनी संपत्ति बनाया और नेशनल पार्क घोषित किया कि अब ये हमारी संपत्ति है। ये इकलौता ऐसा पार्क है जिसमें 2 मीटर आपको ऊंची दीवार दिखेगी। तो इकलौता पूरा एरिया जो है, वैसे ज्यादा बड़ा एरिया तो नहीं है, ठीक है, तीस, तीस किलोमीटर का, मतलब जो पूरा का पूरा एरिया है, ठीक है, वो 30 स्क्वायर किलोमीटर का है, तो ज्यादा बड़ा एरिया नहीं है, लेकिन फिर भी पूरा एरिया जो है उसमें 2 मीटर की दीवार है। ये कमाल की बात है। और यूनेस्को तो बोलता है भैया नेचुरल साइट है ये, कल्चर को तो दिखाती ही दिखाती है, साथ ही साथ यहाँ पे बहुत सारे ऐसे जानवर हैं जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, उनको संरक्षण देता है, तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। 370 से ज्यादा प्रजातियां यहाँ पे बर्ड्स की मिलती है। साथ ही साथ बाप रे पाइथन यहाँ पे आपको मिलेगा, और पाइथन जो है वो बड़ी आसानी से आपको देखने को मिल जाएगा, अजगर जिसको कहते हैं, रेप्टाइल्स आपको देखने को मिलेंगे, मुझे तो बड़ा डर लगता है। फिर यहाँ पे आपको हाइनास देखने को मिलेगी, नील गाय देखने को मिलेगी, सांभर, चीतल, ये तो बहुत ही ज्यादा कॉमन है, ये तो आपको हर जगह दिख जाएगा। भरतपुर की जो शूटिंग, भरतपुर पार्क की शूटिंग भी बहुत सारी मूवीज में हुई है, if I am not wrong, वो हम साथ साथ हैं जो मूवी आई थी राशि प्रोडक्शन भी, उसकी भी शूटिंग भरतपुर में हुई और बहुत सारी मूवीज में भी भरतपुर को दिखाया गया है। पहले Keoladeo को भरतपुर ही बोलते थे, ठीक है, और बगल में बिल्कुल सटा हुआ है घाना, तो घाना, वैसे घाना इज इक्वल टू घना, घना मतलब डेंस, तो भैया घाना भी यहीं पे ही है, घाना नेशनल पार्क, ठीक है, और भरतपुर। तो राजस्थान में भी काफी ज्यादा वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और पार्क्स हैं। वैसे तो इसको 250 साल पहले बनाया गया था, ठीक है ना, 250 साल पहले, और यहाँ पे शिकार किया जाता था, ठीक है, और ये खेल बन चुका था, यहाँ पे शिकार का खेल होता था और इसको आयोजित किया जाता था। जो राजा महाराजा होते थे ना, स्पेशली भरतपुर के महाराजा जो है वो खेल को आयोजित करते थे, और यहाँ पे चिड़ियाओं का शिकार किया गया था। जो हमारे वाइसरॉय थे लॉर्ड लिनलिथगाओ, उनको एक बार इनवाइट किया था और भैया अकेले ही साढ़े चार हजार बर्ड जो है वो उड़वा दी थी उनके रिगार्ड्स में। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि पहले यहाँ पे चिड़ियों का शिकार किया जाता था, लेकिन 1947 में सब कुछ भारत के पास आ गया। जो पहले राजा महाराजाओं के पास था वो भारत की संपत्ति हो गई। मतलब ऑफिशियली तो वैसे 1972 के बाद हुई, ठीक है, जब यहाँ पे इंदिरा गांधी ने पेंशन बंद कर दी और राजा महाराजाओं के पास जो भी स्पेशल राइट्स थे वो छीन लिए। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि 1947 में सब कुछ भारत के पास आया और अल्टीमेटली 1972 में जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया, इंदिरा गांधी एक बहुत बड़ी इन्वायरमेंटलिस्ट थी और अगर वो ना होती तो ये सब कुछ ना होता, ठीक है। जो बड़े बड़े नेशनल पार्क्स बने हैं, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनी है, वो इंदिरा गांधी उसमें बहुत बड़ा रोल उन्होंने प्ले किया। वो एक एनवायरमेंटलिस्ट थी, उनको बहुत अच्छा लगता था नेचर के पास रहना। उन्होंने तो अपनी ऑटोबायोग्राफी में बताया ही है, ठीक है, द ट्रुथ मैंने रिव्यू की हुई है कि उनको कितना अच्छा लगता था जब भी छुट्टियां होती थी निकल पड़ती थी वो जंगलों में, और जब वो कंडीशन देखती थी कि शिकार हो रहा है, जानवर मर रहे हैं, तो उनको बड़ा दुख होता था। उनका मूड खराब हुआ, सब कुछ अपने अंदर ले लिया उन्होंने, सब कुछ सरकार के पास आ गया और 1982 में ढेर सारे जंगलों को नेशनल पार्क घोषित किया गया, जिसमें एक Keoladeo भी था। ये एक वेटलैंड भी है दोस्तों, ये पूरा इलाका तो नहीं लेकिन ज्यादातर इलाका ना दलदली है, ये कि नेचुरल वेटलैंड नहीं है। दो तरीके के वेटलैंड्स होते हैं, एक तो नेचुरल और एक आर्टिफिशियल। नेचुरल कौन? जिसमें पानी अपने आप आता है, मानसून का पानी स्टोर हो जाएगा, और जैसे सुंदरबन। और अगर हम बात करते हैं जो नेचुरल नहीं होते तो यहाँ पे पानी को पंप किया जाता है बाहर से, ठीक है ना। वेटलैंड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि यहाँ पे ढेर सारी प्रजातियां फलती फूलती हैं, तो इसलिए काफी ज्यादा, इसीलिए तो जो साइबेरियन क्रेन है वो यहाँ पे आता है। क्यों? क्योंकि एक वेटलैंड है, इतनी दूर से उड़ के फरवरी में आता है। अब चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों, कब जाए यहाँ पे। देखिए यहाँ पे मानसून में मत जाइएगा, बारिश होती है, मानसून पे डिपेंडेंट है पूरा पार्क, पानी भर जाता है, वाटर भी पंप होता है, दिक्कत हो जाती है, प्रॉब्लम है, कभी-कभी पार्क डूब भी जाता है। तो बेस्ट कौन सा सीजन है? अरे अक्टूबर से जाइए, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी बेस्ट है। फरवरी में आपको साइबेरियन क्रेन्स देखने को मिलेगी, सबसे बेस्ट सीजन फरवरी है। पता ही है आपको कितना खूबसूरत मौसम हो जाता है, ना ही ज्यादा ठंडी ना ही ज्यादा गर्मी, ठंडी जा रही होती है और बसंत ऋतु का आगमन होता है। तो फरवरी बहुत ही खूबसूरत, और इसी दौरान आपको बहुत सारी चिड़ियां देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ आपको साइबेरियन क्रेन देखने को मिलेगा, जो साइबेरिया से, रशिया के साइबेरिया से यहां पे आते हैं, इतनी दूर माइग्रेट करते हैं, और इनके जत्थे के जत्थे आपको देखने को मिलेंगे, तो बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। 1976 में इसको बर्ड सेंचुरी घोषित किया गया और ऑर्निथोलॉजिस्ट के लिए यहाँ पे बहुत रिसर्च भी चलती रहती है, ठीक है ना।
काफी ज्यादा रिसर्च चलती रहती है। 1976 में इसको बर्ड सेंचुरी और फाइनली इसको वेटलैंड और उसके बाद 1985 में इसको वर्ल्ड UNESCO Heritage Site घोषित किया गया। यहाँ पे आपको बता दूं कि 1972 तक शूटिंग चलती थी, मतलब शिकार किया जाता था भैया, और महाराजा और भरतपुर के पास ये सारे राइट्स थे। अब किसी ने बहुत ज्यादा महाराजा को पैसे दे दिए, जाओ कर लो शिकार, कोई दिक्कत नहीं है। 1972 में ये सारे राइट्स छीन लिए गए कि अब से यहाँ पे किसी भी चिड़िया का शिकार नहीं होगा, ठीक है। 29 स्क्वायर किलोमीटर में ये पूरा का पूरा एरिया फैला है और 1/3 एरिया जो है, यानी कि 10, लगभग लगभग 10 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया ये वेटलैंड है, यानी कि आपको आपको दलदल मिलेगी, यहाँ पे आपको पानी मिलेगा। हालांकि पानी की डेप्थ बहुत ही ज्यादा, ऐसा नहीं है कि अगर आप पानी में उतर गए तो आप डूब डूब जाएंगे, दो मीटर, एक से दो मीटर तक है, ज्यादा नहीं है, तो डूबेंगे बिल्कुल नहीं, लेकिन फिर भी ये पूरा एरिया जो है वो पानी से भरा रहता है। बाकी 70% जो एरिया है, 70 से इनफैक्ट 70 क्या लगभग 60% जो एरिया है वो बिल्कुल ड्राई रहता है। तो यहाँ पे आपको स्क्रब्स बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे और ग्रासलैंड, बड़ी ग्रासेस और छोटी ग्रासेस भी देखने को मिलेंगे। तो एक ग्रेजिंग ग्राउंड भी है, ये भी बहुत बढ़िया है। पूरा का पूरा एरिया एक तरीके से वरदान है। यहाँ पे आपको वेजिटेशन अच्छी खासी देखने को मिलेगी, कदम के पेड़, जामुन के पेड़, बबूल के पेड़ आपको आसानी से देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ और भी बहुत सारे पेड़ देखने को मिलेंगे, लेकिन ज्यादातर ये स्क्रब लैंड्स ही हैं, बेर और कैर के पेड़, क्योंकि देखिए ये जो एरिया है, अगर आप राजस्थान की बात करें तो रेगिस्तान है, ठीक है ना। तो यहाँ पे उसी तरीके की, जिस तरीके की रेगिस्तान में वेजिटेशन होती है, उसी तरीके की वेजिटेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, लेकिन फिर भी ग्रासेस देखने को मिलेंगी, टॉल ग्रासेस, शॉर्ट ग्रासेस। मैंने बताया ना, ये ग्रेजिंग ग्राउंड भी है, जो बड़ी द ग्रेट बफेलोज यहाँ पे आती हैं, अपना चारा लेती थी, लेकिन अब इसके इस, इससे प्रॉब्लम भी, ओवर ग्रेजिंग से प्रॉब्लम भी हो जाती है, ठीक है ना, तो इसको भी कंट्रोल किया गया। उसके बाद अगर हम बात करते हैं जानवर कितने मिलते हैं, तो ढेर सारे 380 लगभग लगभग फ्लोरल स्पीशीज आपको देखने को मिलेंगी, जिसमें 50 स्पीशीज ऑफ फिश हैं, 13 स्पीशीज ऑफ स्नेक्स, अरे बाप रे, सांप की 13 स्पीशीज, मुझे सांपों से बड़ा डर लगता है। 5 स्पीशीज ऑफ लिजार्ड्स हैं, 7 एम्फीबियन और 7 टर्टल। मॉनिटर लिजार्ड्स भी आपको देखने को मिलेगी। वैसे घर में ही छिपकली अगर कोई देख ले तो बड़ा डर जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे वो बड़ी बड़ी छिपकलियां नहीं होती जिसको कमोडो ड्रैगन बोला जाता है, मॉनिटर लिजार्ड, वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ अगर हम चिड़िया, तो यहाँ पे बहुत 376 चिड़िया है दोस्तों, कहां हम इतनी बात करेंगे, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वॉबलर्स, बैबलर्स, बी ईटर्स और चील की प्रजातियां, बहुत सारी चीलों की प्रजातियां आपको देखने को मिलेंगी। Pallas sea eagle, short toed eagle, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पे नील गाय देखने को मिलेगी, चीतल सांबर तो बहुत ही ज्यादा कॉमन है, ये तो आसानी से आपको देखने को मिल जाएंगे। राजस्थान के हर पार्क्स में आपको चीतल और सांबर, सांबर आसानी से देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ इंडियन पॉक्यूपाइन और डिफरेंट वैरायटीज ऑफ कैट्स भी आपको देखने को मिलेंगी। लकड़बग्घे जो कि सबसे खतरनाक होते हैं, हड्डियां तक खा जाते हैं, वो भी देखने को मिलेंगे। जैकॉल्स देखने को मिलेंगे, लेपर्ड्स देखने को मिलेंगे। तो ये सब आपको देखने को मिलेगा। भैया किसका इंतजार है, जाइए। अब जाना कैसे है, कोई दिक्कत नहीं है। राजस्थान एक ऐसा एरिया है, क्योंकि हिमालयन बेल्ट में तो नहीं आता है ना, यहां पे हर चीज, खुश हो जाइए, रेलवे से कनेक्टेड है। और जब रेल जो ट्रेन जो है, देखिए सबसे ज्यादा मजा अगर किसी में किसी से आता है ट्रैवल करने में तो वो ट्रेन में है, ठीक है। आप फ्लाइट छोड़िए, या तो आप टैक्सी से जाइए, ट्रेन से जाइए, लेकिन ट्रेन से जाइए। ट्रेन जब इन एरिया से गुजरती है, पहाड़ों के बीच से होते हुए, राजस्थान की खूबसूरती देखने लायक है। और अगर बारिश में गए तो तो और अच्छा है, लेकिन यहां आपको बारिश में नहीं जाना है। टेम्परेचर की वैसे बात बता दूं आपको कि यहां पे अगर हम बात करते हैं टेम्परेचर की, तो मिनिमम 20 डिग्री सेल्सियस तक होता है और मैक्सिमम 48 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। तो भयंकर गर्मी पड़ती है, और जब गर्मी पड़ती है भैया तो सूखा पड़ जाता है, बहुत ही दिक्कत है। तो 21 डिग्री सेल्सियस से लेकर 48 डिग्री सेल्सियस। अब आप जाइए, इसीलिए मैं कह रहा हूं फरवरी में जाइए, गर्मी गर्मी बरसात में मत जाइएगा, बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है तो बेकार में आपका पूरा पसीना जो है वो बहता रहेगा, वो फिर वर्थ नहीं होगा। अगर आपको जाना है आप भरतपुर चले जाइए, भरतपुर से बिल्कुल पास में है, 2 किलोमीटर दूर है। आसानी से टैक्सी कर लीजिए या जो लोकल टैक्सी चलती हैं, रिक्शा होता है, जो भी कर लीजिए, आप पैदल ही चले जाइए, 2 किलोमीटर कितना दूर है। पार्क के अंदर एकोमोडेशंस हैं, यहाँ पे राजस्थान सरकार ने पूरा इंतजाम करके रखा है। पार्क के अंदर आपको होटल्स भी मिलेंगे, एकोमोडेशंस भी मिलेंगे, आसानी से जाइए, खाने पीने की स्टॉल्स भी आपको मिलेंगे, सब मिलेगा, और सफारी भी यहाँ पे चलती हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। ट्रैवल के लिए one of the best tourist destination है राजस्थान। तो भैया पधारो हमारे देश और बिल्कुल राजस्थान घूम के आइए। अब यहाँ पे जाएंगे तो बगल में ही जयपुर है 185 किलोमीटर दूर, बगल में अलवर है 100 किलोमीटर, बगल में आगरा, हालांकि आगरा तो थोड़ा दूर है, लेकिन अगल बगल बहुत सारे एरियाज हैं। इसीलिए दोस्तों जो जयपुर आगरा घूमने को जाते हैं वो 110% यहां तो आते ही आते, क्योंकि रास्ते में ही पड़ता है। अब जाहिर सी बात है ना, आप एक शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं और बीच में एक ऐसी जबरदस्त टूरिस्ट डेस्टिनेशन पड़े तो वहां पे जाएंगे ही। तो भरतपुर में इसीलिए सालाना 1 लाख विजिटर्स आते हैं, 1 लाख बम्पर, क्या बात है। इसमें 45,000 तो फॉरेन टूरिस्ट होते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे यहाँ पे विजिटर्स, यहाँ पे टूरिस्ट देखने को आते हैं और काफी अच्छा है। जैसा कि मैंने बताया कि ये डायरेक्ट ट्रेन्स भी दिल्ली से, आगरा से, यहां से आपको डायरेक्ट ट्रेन्स मिलेंगी, ठीक है ना। तो अक्सर क्या होता है, हमको ट्रेन्स बदलनी पड़ती है, लेकिन भरतपुर में डायरेक्ट ट्रेन्स मिलेंगी, जाइए घूम के आइए। तो ये देख लीजिए अब खूबसूरत नजारे, आप देख सकते हैं ये सांभर है, ठीक है, आप इसको भालू मत समझ लीजिएगा, और ये इडली वाला सांभर नहीं है। चलिए बहुत ही गंदा जोक मार दिया मैंने, ये सांभर है, ठीक है, तो आप देख ही सकते हैं। और ये देखिए दलदली इलाका है, ठीक है, बाकी ड्राई है, बहुत ही खूबसूरत सुबह सुबह का एकदम प्यारा सा माहौल है और हल्का कोहरा है, एंजॉय कर रहे हैं ये लोग भी। ये नील गाय है, ठीक है, नील गाय जो ट्रे-, हमारी ट्रेडिशनल काउ या जो, अ, जो आप गलियों में देखते हैं उनसे बहुत ज्यादा अलग होती है, ठीक है। तो ये नील गाय, ये आपको आसानी से देखने को मिल जाएंगी। ये रॉबिन है, प्यारी प्यारी चिड़िया, क्या बात है। बर्ड वॉचिंग के लिए तो बहुत ही अच्छा है, दूरबीन लेके जाइएगा, बहुत सारी आपको बर्ड्स देखने को मिलेंगी। फिर ये साइबेरियन क्रेन है, कुछ ज्यादा ही गोरा है वैसे, ठीक है, तो साइबेरियन क्रेन भी आपको देखने को मिलेंगे, माइग्रेट करते हैं। उसके बाद ये देख लीजिए नजारा, ये पूरा वेटलैंड्स है और ऐसे ही वन थर्ड दस स्क्वायर किलोमीटर का पार्क जो ऐसे ही है, देख सकते हैं ना, बोटिंग होती है, बिल्कुल जंगलों के बीच से जाइए, बहुत ही मजा आएगा, क्या बात है। और ये इग्रेट है, ठीक है, ये भी आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जो, जो बर्ड्स जो है, जो बर्ड्स वेटलैंड्स पे डिपेंड करती हैं वो आपको यहाँ पे बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। इसीलिए इसको नेचुरली जो, अम, जो जहां पे नेचुरल, जहां पे थोड़ी भी पॉसिबिलिटी होती है कि हम इसको वेटलैंड बना सकते हैं, तो वहां पे वाटर पंप किया जाता है, क्योंकि वो बहुत अच्छा संरक्षण होता है, ठीक है। वहां पे बहुत सारी स्पीशीज को हम प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं। और ये देख लीजिए जाते जाते खूबसूरत नजारा, ये पूरे पार्क को कवर कर रहा है, देख सकते हैं। एक तरफ आपको ग्रासेस और वेटलैंड देखने को मिलेगा, सामने आपको जंगल देखने को मिलेंगे। तो ये बेस्ट दर्शाता है किस तरीके का ये पार्क है। तो आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, जरूर शेयर करिए इसको। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. आशा करता हूं आप सब।